हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम जी सिंपल और सुंदर जो है बाजू का डिज़ाइन बनाएंगे। इसके लिए मैंने ये दो पट्टियाँ कट कर ली हैं और इनकी लंबाई जो मैंने रखी है, जितनी हमारी बाजू है उतनी हमने इसकी लंबाई रखी है और चौड़ाई में जो दो इंच रखी हैं पट्टियाँ। यहाँ पर मैंने बाजू की कटिंग पहले से ही की हुई है। और अब हम सबसे पहले पूरी बाजू जो है कट कर लेंगे सेंटर में से। इस तरह से हम इसकी कटिंग कर लेंगे क्योंकि इसमें हमें पाइपिंग लगानी है। पाइपिंग और बटन के साथ हम ये बाजू रेडी करेंगे। तो सबसे पहले हम जो ये पट्टियाँ हैं इसको बाजू पे अटैच कर लेंगे। यहाँ से हमने कटिंग की थी बाजू की, वहाँ पर हम इन दोनों पट्टियों को एक पीस पे एक और दूसरे पीस के दूसरा पीस जो है अटैच कर लेंगे, जैसे यहाँ पे मैं कर रही हूँ। यहाँ पर हमारी बाजू की सीधी साइड और पट्टी की उल्टी साइड है। इस तरह से हम इसे अटैच कर लेंगे। यहाँ पर हम इसके पाइपिंग रखेंगे। जॉइंट के बिल्कुल ऊपर नहीं रखना है हमें, हमें जिस तरफ बाजू है थोड़ा सा उस तरफ ज़्यादा रखना है। इस तरह से हम इसके ऊपर पाइपिंग रखेंगे और इस कपड़े को इस तरह से इसके ऊपर फोल्ड करेंगे और इस पे हम सिलाई लगा देंगे। और अगर आप बिगनर हो तो पहले आप अकेली पाइपिंग रख के उसके ऊपर सिलाई लगा दीजिए, बाद में ये कपड़ा फोल्ड कीजिए। लेकिन मैं ये एक ही सिलाई में लगाऊंगी। इस तरह से इस कपड़े को फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। जैसे हम बाजू पे गोम पाइपिंग लगाते हैं बाजू के आगे, उस तरह से ये पाइपिंग अटैच हो जाएगी। यहाँ पर ये पाइपिंग हमने अटैच कर ली है। अब इसको अंदर तक की तरफ इस तरह से फोल्ड करेंगे और ये देखिए कितनी फिनिशिंग से ये पाइपिंग रेडी हो गई है। और अंदर की तरफ हम तुरपाई कर लेंगे बाद में। और अब हम बाजू के दूसरे पीस पर भी ये पाइपिंग अटैच कर लेंगे। मैंने दोनों पीस जो है रेडी कर लिए हैं। ये देखिए ये इस तरह से आएंगे। इस पर हम बटन लगाएंगे। बटन लगा के इस बाजू को इस तरह से अटैच करेंगे। अब हम आगे की तरफ इसे फोल्ड करेंगे। जितनी लेंथ हमें बाजू की रखनी है उतनी रख कर आप इसको यहाँ पर कच्ची सिलाई लगा दें। बाद में यहाँ पर मैं तिरपाई करूँगी। आगे से हम इसे फोल्ड कर लेंगे।
अब देखिए यहाँ पर हमने दोनों बाजुओं पर ये पाइपिंग अटैच कर ली है और आगे से भी बाजू मैंने फोल्ड कर ली है। अब हम इसको, इसके ऊपर निशान लगाएंगे दोनों पीसेस पर, दो दो इंच पर हम ये निशान लगा लेंगे पूरे बाजू पर। या वहाँ पर हम बटन लगाएंगे। इस तरह से हम इस पर निशान लगा लेंगे। और बटन लगाने से पहले हम यहाँ पे तुरपाई कर लेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने ये कुछ बटन तो अटैच कर लिए हैं और बस एक दो रहते हैं और वो भी इस पर अटैच करेंगे। और इस तरह से हम सारे बटन इस पर अटैच कर लेंगे। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये बाजू रेडी होने के बाद कुछ इस तरह से लग रही है। Thanks for watching.